Hi everyone, welcome to kriyansh vlog. kriyansh vlogs में आप सबका स्वागत है। तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप लोग अच्छे होंगे। तो आज है थर्सडे मॉर्निंग, जैसा कि आप देख सकते हैं kriyansh को मैंने सुला लिया है, सारा काम मैंने जल्दी जल्दी फिनिश कर लिया है क्योंकि मैं साईं भगवान का फास्टिंग करती हूँ। वो कैसे करती हूँ और क्या करती हूँ वो आपको व्लॉग से मिलेगा। व्लॉग से बने रहिए तो आपको देखने को बहुत कुछ आज इंटरेस्टिंग व्लॉग्स आने वाला है। सो, कौन कौन साईं भगवान का फास्टिंग करता है नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर कीजिएगा। अ, मैं स्टार्टिंग से करते आ रही हूँ और मेरा, मैंने कुछ मांगा था भगवान से जो कि पूरा हो गया, तो मुझे ऐसा लगता है कि करना चाहिए। तो बहुत दिनों से डिले हो रहा था, तो फाइनली मैंने सोचा कि मैं करती हूँ। और मैंने बहुत ही प्यारा साईं भगवान का मूर्ति ख़रीदा है, उनके कपड़े ख़रीदे हैं, उनका वो जो कहते हैं जिस पे वो स्थापना मैं करती हूँ बैठने वाला, वो ख़रीदे हैं। तो आपको ब्लॉग से बहुत कुछ देखने को मिलेगा। तो चलिए मैं नहा के आपसे मिलती हूँ। तो यहाँ देख सकते हैं मैं नहा ली हूँ। तो मुझे येलो सूट कहीं पे भी नहीं मिला, मुझे अच्छा नहीं लगा। तो इधर मैंने वाइट सूट पहना हुआ है जिसका बहुत ही प्यारा पिंक दुपट्टा है और ये बहुत ही प्यारा है क्योंकि मेरे हस्बैंड लेकर के आए थे पुणे से, जिसका वो ट्रेनिंग करने के लिए गए थे। सॉरी पुणे नहीं, इंदौर से। सो मिस्टेक हो गया मेरा। अ, इंदौर में उनका ट्रेनिंग था तो वहीं से वो लेकर के आए थे। तो बहुत ही अच्छा लगता है मुझे ये सूट क्योंकि ये इतना प्यारा सूट है ना, वाइट, जो कि एक शांति का प्रतीक है। तो मुझे वाइट सूट बहुत ज़्यादा पसंद है। तो चलिए अब पूजा करते हैं। तो यहाँ मैंने अपने साईं भगवान को ले आया है और इनका मैं अब कपड़ा चेंज करूँगी। तो ये देख सकते हैं ये मैंने पिंक कलर का कपड़ा निकाल लिया है, इनको मैं पहनाऊँगी। उससे पहले मैं इनको जल से इनका स्नान कर देती हूँ। तो ये बहुत अच्छे से मैंने इनको नहा दिया, फिर पोंछ के मैंने इनको कपड़ा पहना दिया। फिर ये देख सकते हैं इनको मैंने इस तरीके से इनको स्थापित कर दिया। उसके बाद चलते हैं जहाँ पे मेरा छोटा सा प्यारा सा मंदिर है वहाँ पे लेके। और ये देख सकते हैं बहुत ही प्यारा माला था जो कि मोती का था, इनका मुकुट भी बहुत प्यारा है। तो यहाँ पे ये देख सकते हैं मेरा छोटा सा प्यारा सा पूजा मंदिर है। तो यहाँ पे मैंने भोग में लगाया है थोड़ा सा, भोग में लगाया पपीता और पानी, ये देख सकते हैं भगवान को। उसके बाद चलिए दिया में थोड़ा सा घी डाल दिया मैंने और इस तरीके से चंदन था तो चंदन से मैं भगवान को टीका लगा रही थी और बहुत ही अच्छे से मैंने पूजा कर लिया। ये देख सकते हैं मैंने अगरबत्ती ज-, जलाया, फिर मैंने दिया दिखाया, बहुत अच्छे से मेरा पूजा हो गया। और ये श्री साईं भगवान की बुक है जो कि मैं पढ़ती हूँ, जो कि बहुत अच्छा लगता है पढ़ के। तो मुझे तो बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिविटी मिलती है, बहुत ही ज़्यादा एनर्जी मिलती है भगवान का ये फास्टिंग करके। तो इस तरीके से मैं भगवान को चंदन लगा करके उसके बाद थोड़ा सा अक्षत ले करके मैं ये कथा को पढ़ूंगी और पढ़ के फिर आपसे मैं मिलती हूँ। और ये देख सकते हैं कुछ पैसा था जो कि मुझे इस तरीके से लाल कपड़े में बांधना था, क्योंकि कुछ भी आप मांगते हैं ना तो इस तरीके से मांग करके भगवान के चरणों में डाल दीजिए, उसके बाद इस तरीके से पूजा को आरंभ कीजिए। तो मैंने बस भगवान के चरणों में डाल दिया है और अब मैं बुक पढ़ूंगी। तो चलिए बुक पढ़ के आपसे मैं मिलती हूँ।
तो यहाँ मैंने बुक वगैरह सब कुछ पढ़ लिया है। मेरा पूजा जो है बहुत ही अच्छे से हो गया है। तो I hope छोटा सा पूजा मेरा आपको पसंद आए। अगर पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और अभी तक मैंने चाय वगैरह कुछ भी नहीं पिया था, फिर मैंने जल्दी जल्दी चाय हटाया, क्योंकि चाय मैं सुबह पीती हूँ बट पूजा करना था तो इसलिए मैंने सुबह नहीं पिया। इधर मैं पपीता भी कट कर दी हूँ और मुझे पहले, मुझे लगा कि पहले पपीता खा लेती हूँ, नहीं तो फिर बहुत प्रॉब्लम हो जाता है ऐसे चाय पीने से। तो चलिए मैं आपको पपीता खा के मिलती हूँ। तो ये देख सकते हैं पपीता को लेके मैं रूम के अंदर जा रही हूँ, क्योंकि पहले कुछ खा करके ही चाय पीना चाहिए, क्योंकि टाइम बहुत ज़्यादा हो गया था। I think बारह बज रहा था। तो चलिए आपको बाहर का वेदर भी दिखाते हैं कितना सनी है। तो इतना ज़्यादा कड़क धूप था ना, जैसे पापड़ सूखता है ना वैसे हम लोग भी सूख जाएंगे, इतना ज़्यादा धूप था। तो इधर मैं मास्टर शेफ भी देख रही थी, आप लोग देख सकते हैं। तो मास्टर शेफ कौन कौन देखता है बताइएगा ज़रूर। मैं मास्टर शेफ बहुत ज़्यादा देखती हूँ क्योंकि मुझे बहुत अच्छा लगता है मास्टर शेफ देखना। तो इधर kriyansh देखिए अभी तक सो रहा है, उससे पहले मैं जल्दी जल्दी पपीता को फिनिश कर लेती हूँ, क्योंकि मुझे चाय भी पीना है, क्योंकि जब तक मैं चाय नहीं पीऊँगी ना मेरे अंदर थोड़ा भी एनर्जी नहीं आएगा। और मैं थर्सडे के दिन ज़्यादा कुछ भी नहीं खाती हूँ, क्योंकि मुझे पपीता बहुत ज़्यादा पसंद है, हद से ज़्यादा पसंद है। तो मैं पपीता और चाय ही पीती हूँ, ज़्यादा मैं कुछ भी नहीं खाती हूँ थर्सडे के दिन भी। तो ये देख सकते हैं मैंने पपीता सारा खा लिया है। उसके बाद मैं इधर आ गई हूँ किचन में और ये मेरा चाय जो है वो रेडी है गर्मा गर्म। सो मैंने हाफ़ ही पिया था फिर, क्योंकि kriyansh उठ गया था, इसलिए मैं जल्दी जल्दी हाफ़ पी थी, ज़्यादा मैं नहीं पी थी क्योंकि मुझे kriyansh को भी देखना था। तो इधर आप लोग देख सकते हैं मैंने kriyansh का भी फूड रेडी कर दिया है और मेरा जो दिया है अभी तक जल रहा है। तो बस इधर जो इवनिंग हो चुका था तो मैं इधर दूध भी गर्म कर दी थी और अपने हस्बैंड के लिए मैं खाना भी बना रही थी। और ये देखिए kriyansh को किस तरीके से गैलरी में आजकल वो चढ़ जाता है इसके ऊपर, बहुत ही ज़्यादा मतलब मुझे डर लगता है। बट ये लड़का जो है ना आवाज़ मतलब सुनता ही नहीं है, इसको बस मस्ती के मूड में ये पर डे रहता है। और ये देख सकते हैं नाइट कुछ इस तरीके का हो गया है, लगभग आठ बज गए थे मुझे ऐसा लग रहा है। उसके बाद मैंने जल्दी जल्दी डिनर बनाना स्टार्ट किया। तो मैं आलू बीन्स का भुजिया बना रही थी, वो भी बिना लहसुन और प्याज की, क्योंकि नवरात्रा स्टार्ट हो गया है, चैती छठ स्टार्ट हो गया है, तो मैंने सब कुछ बंद कर दिया था। और मैं कहीं जाने भी वाली भी हूँ, आपको व्लॉग्स में पता चलेगा कि मैं कहाँ जाने वाली हूँ इस छठ में, क्योंकि अचानक से प्लान बना कि हमें जाना पड़ेगा तो हम निकल गए, तो वो भी आपको व्लॉग से मिलेगा। तो आपको और भी व्लॉग्स इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग आने वाले हैं। तो ये देखिए kriyansh को, kriyansh ना अपने पापा का वेट कर रहा है, इसको बिल्कुल भी मन नहीं लग रहा है, तो मेरे साथ बिल्कुल शैतानी कर रहा है। उसके बाद इधर kriyansh का जो है ये साइकिल है, इसको आजकल इस साइकिल में बैठना बहुत ज़्यादा पसंद है इसको, क्योंकि साइकिल चलता है ना तो इसको बहुत मज़ा आता है, बट इसको चलाना पड़ता है मुझे, इसलिए मैं सोच रही हूँ कि इसको पहले अवॉइड करती हूँ। मुझे अभी पहले डिनर पे फोकस करना है, जल्दी जल्दी डिनर बनाना है, क्योंकि रात काफ़ी हो गया था और मेरे हस्बैंड भी भूखे आएंगे। तो बस मैंने डिनर भी स्टार्ट कर दिया बनाना। ये देख सकते हैं ये जीपर kriyansh आगे लग रख दिया है रैक में।
उसके बाद मैं इधर किचन में भी आ गई हूँ और ये देखिए kriyansh को, kriyansh की बदमाशियाँ को आप लोग नोटिस कीजिए, ये कुकर के ढक्कन को बैट समझ के खेल रहा था। तो बस ये इसी तरीके से ना बस बदमाशी बदमाशी इसका चालू रहता है। और ये देखिए रबर खींच के निकाल करके उसने इस तरीके से फेंक दिया। उसके बाद इधर सैटरडे मॉर्निंग था तो हम लोग निकल गए थे सैटरडे को क्योंकि नहाई खाई था और मेरी सासू माँ जो है वो फास्टिंग कर रही हैं, चैती छठ इसका मतलब कर रही हैं। तो हम लोग वहीं पे जा रहे हैं अपने ससुराल। तो आपको ससुराल का भी व्लॉग्स अच्छा अच्छा मिलेगा, आप लोग व्लॉग्स में बने रहिए। तो बस kriyansh इस तरीके से मस्ती कर रहा है, अपना पानी भी पी रहा है। और ये देखिए कुछ व्यू आउटर एरिया का डेहरी ऑन सोन का, जो कि बहुत ही प्यारा था। मुझे तो शूट करने का बहुत ज़्यादा मन था, बट kriyansh जो है ना वो शूट करने ही नहीं दे रहा था। वो बहुत ज़्यादा परेशानी करता है ट्रैवल में, तो kriyansh को संभालना और सब कुछ करना मतलब बहुत टफ है। तो ये देख सकते हैं मैं इधर गाड़ी में लेट गई क्योंकि काफ़ी ज़्यादा मैं थक गई थी और kriyansh को भी मैं इधर सुलाने की कोशिश कर रही हूँ, बट kriyansh जो है ना वो सोना बिल्कुल भी नहीं पसंद है उसको। तो बस अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो। तो बस इस तरीके से मैं लेट करके आप लोगों से बातें कर रही हूँ क्योंकि आप लोगों से बातें करना मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद है। उसके बाद हम लोग यहाँ पे एक ढाबा था, वहाँ पे उतरे थे कुछ कोल्ड ड्रिंक्स लेने के लिए क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा हो रही थी। और ये देखिए kriyansh अपने पापा के पीछे पीछे भाग गया है। तो मेरे हस्बैंड इधर कोल्ड ड्रिंक्स ले रहे थे क्योंकि हमें बाहर का खाना नहीं खाना था, क्योंकि विदाउट लहसुन प्याज हम लोग खाना खा रहे हैं, तो इसलिए बस हम लोग ने कोल्ड ड्रिंक्स लिया और उसके बाद बस गाड़ी में बैठ करके चल पड़े। उसके बाद गाड़ी का पेट्रोल भी ख़त्म हो गया था तो पेट्रोल पंप के पास आए, पेट्रोल लिया। और ये देखिए kriyansh को, kriyansh की मस्तियाँ तो ख़त्म होने का नाम ही नहीं लेती है। वो इस तरीके से गाना बजा रहा था, कभी बंद कर रहा था, बस उसका यही सब चालू था। तो बस यहाँ पे वो देखिए डब्बा लेकर के बैठ गया और हम लोग अपने ससुराल पहुँचने वाले हैं। और आप लोगों को अच्छा पहली अर्घ, दूसरी अर्घ का, फिर खरना का सारा वीडियो ज़रूर मिलेगा। तो I hope आपको ये छोटा सा व्लॉग मेरा पसंद आया हो। अगर पसंद आया तो आपको पता है कि क्या करना है, आपको लाइक करना है, शेयर करना है और प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और ये देखिए kriyansh कितना क्यूट फेस बना रहा है और इसकी स्माइल देखिए, क्योंकि ये ना चौबीस घंटे बदमाशी करता है। ये इसका बदमाशी बिल्कुल भी शांत नहीं होता। ये देख सकते हैं इसने अपना चोटी वगैरह सब कुछ खोल के फेंक दिया है और इसको मैंने दो बॉटल पकड़ा दिया क्योंकि इसके हाथ में कुछ ना कुछ रहना चाहिए, तभी ये हम लोगों को मतलब आराम से बैठने देगा, नहीं तो ये बिल्कुल भी बैठने नहीं देता है। तो ये देख सकते हैं दोनों बॉटल मैंने पकड़ा दिया है, ये बिल्कुल अपना एंजॉय कर रहा है, गाना भी सुन रहा है जो कि मैंने शॉर्ट्स में लगाया है वीडियो, वही गाना ये सुन सुन के जा रहा है। इसको बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा था वो शॉर्ट वीडियो।
और नहाई खाई का तो मैं आपको व्लॉग नहीं दे पाई पाऊँगी क्योंकि बहुत ज़्यादा मैं थक गई थी और थोड़ा मेरा व्लॉग लेट से आएगा क्योंकि यहाँ पे नेट का प्रॉब्लम है और इधर वाईफाई नहीं है, इसलिए थोड़ा सा डिले आएगा, बट व्लॉग ज़रूर आएगा और काफ़ी अच्छा व्लॉग्स आएगा। और आपको मेरे ससुराल का व्लॉग्स बहुत अच्छा लगता है तो उसको ढेर सारा प्यार दीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, अभी के लिए यहीं तक, मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय एवरीवन, टेक केयर।